Hello future teachers, welcome to our channel Become Teacher. कैसे हैं आप सभी लोग? हम लोग आज का जो सेशन है Teaching Learning एप्टीट्यूड, जो इस साल बिहार इंटीग्रेटेड एंट्रेंस में पूछा गया है, ठीक है, जो बिहार बीएड इंटीग्रेटेड के लिए एंट्रेंस 2023 का हुआ था उसके लिए पूछा गया है, उस पर ही आज चर्चा करने वाले हैं। उसके पहले देखिए, जो लोग भी बिहार बीएड या इंटीग्रेटेड बीएड तैयारी कर रहे हैं उन सब के लिए ये सेशन महत्वपूर्ण है, क्योंकि Teaching Learning एप्टीट्यूड का हम लोग सेशन आज रखे हुए हैं और वो हल करेंगे तो आप लोग को पता चलेगा कि अब कैसे टीएलई के क्वेश्चन आ रहे हैं। यहाँ पे देखिए, 2024 के लिए जो बीएड एंट्रेंस होने वाला है उसके लिए इस साल का रिजल्ट बहुत ही बेहतर रहा और अगले साल की तैयारी अगर आप करना चाहते हैं तो अभी से ही हमारे साथ जुड़ सकते हैं। एडमिशन की प्रक्रिया बैच में शुरू है। आप हमारे Become Teacher एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके ये कोर्स ले सकते हैं। इस कोर्स की फ़ीस बहुत ही कम है, 499 में आपको पूरे ईयर का ये कोर्स मिलेगा। जब तक आपकी परीक्षा नहीं हो जाती ये वैलिड रहेगा। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो इस कोर्स में आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, रिकॉर्डेड वीडियो आप जितनी बार चाहो देख सकते हो, क्लास के पीडीएफ नोट्स रहेंगे और शॉर्ट्स नोट रहेंगे, ठीक है। यानी कि बात करें हम लोग तो जो लोग भी बिहार बीएड या फिर इंटीग्रेटेड सेम ये कोर्स ले सकते हैं जो लोग तैयारी 2024 के लिए करना चाहते हैं। फ़ी कम है। अगर ज़्यादा जानकारी लेनी है तो आपको नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर लेना होगा और पूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी। हमारा जो एप्लीकेशन है वो आपको प्ले स्टोर पर Become Teacher सर्च करने पे दिख जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं टीएलई जो इस बार 2023 के प्रश्न पूछे गए हैं। समान रूप से जो बीएड कर रहे, जो बीएड एंट्रेंस का प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर इंटीग्रेटेड, और इस साल वाले जो अभ्यर्थी हैं जो इंटीग्रेटेड, हालांकि आंसर की आ चुका है लेकिन फिर भी एक्सप्लेनेशन बहुत बच्चों का मांगना था कि एक्सप्लेन कीजिए, ठीक है, तो उसी के लिए एक्सप्लेनेशन वीडियो है और जो कि सबको महत्वपूर्ण मतलब मदद करने वाला है, बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। यहाँ पे देखिए हम लोग चलते हैं, जो ये सेक्शन है इसमें पहला क्वेश्चन आप लोगों को दिख रहा होगा कि पूछा गया है कि चर्चा में संचार शामिल है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 96 जो है, यहाँ पे क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। थोड़ा सा मैं इसको और इंक्रीज हिंदी में कर देती हूँ, ठीक है। कहता है कि चर्चा में संचार शामिल है, अकेले शामिल है या दो तरीके से या तीन तरीके से या चार तरीके से। इंग्लिश में बात करेंगे आप लोग तो देखेंगे कि यहाँ पे ये लिख रहा है, एक मिनट, यहाँ पे ये लिखा गया है कि डिस्कशन इन्वॉल्व्स कम्युनिकेशन, यानी कि जो आ, हमारा कम्युनिकेशन है, हम एक दूसरे से जो इंटरेक्ट करते हैं, कम्युनिकेशन को मैं पूरे तरीके से डिफाइन करती हूँ, जो बैचेज है या फिर पहले भी किया हुआ है कई वीडियोस में। तो बातचीत करना, जो हम अपनी बातों को कहते हैं उसी को संचार बोला जाता है, जब हम अपने मन के या फिर जो भी थॉट्स है उसको शेयर करते हैं। तो हमारा जो डिस्कशन होता है उसमें किस तरीके से शामिल होता है, तो तरीके के ये टाइप्स पूछ रहा है। यहाँ पे जो आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए संचार तो वैसे चार टाइप्स के होते हैं, कितने चार टाइप के होते हैं? चार टाइप के होते हैं, लेकिन यहाँ चर्चा में पूछ रहा है तो चर्चा में आपका दो तरीके से इन्वॉल्व होता है। कैसे? एक तो आप सिंगल आ, मतलब किसी पर्सन टू पर्सन टॉक करके आप वो डिस्कशन करते हो, या फिर एक ग्रुप डिस्कशन करता है। तो यही चीज़ होता है कि आप जो कम्युनिकेशन होता है वो दो तरीके से यहाँ पे शेयर कर सकते हैं, ठीक है। 97 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है, कक्षा में पाठ्य पुस्तक का उपयोग क्या है। इंग्लिश वाले बच्चे थोड़ा सा देख लेंगे, what is the use of text book in a class. अब यहाँ पे क्या है कि बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन भरा थोड़ा सा ऑप्शन दिखेगा आपको। यहाँ पे है सीखने के उद्देश्य की प्राप्ति में, जो सिखाया गया उसकी सीमितता में। तो देखिए सीमितता से, लिमिटेशन से, इंग्लिश में टीएलई ज़्यादा इजी होता है उसको डिटेक्ट करना। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि लिमिट में, to delimit what is be taught, है ना। अब यहाँ पे डी लिमिट लिख दिया है, यहाँ पे लिखा है सीमितता, है ना। तो यहाँ पे क्या है कि लिमिटेड चीज़ों को करने के लिए बोल कर बोल रहा है, तो हम सीमित चीज़ों को नहीं रखेंगे भाई। पाठ्य पुस्तक हमें सीमित तो नहीं बनाता है। विचारों एवं अवधारणाओं को समझने हेतु, ये भी बात थोड़ी ठीक है कि जो कॉन्सेप्ट होते हैं, जो आइडियाज़ होते हैं, उसको हमें अंडरस्टैंड करने के लिए हम बुक्स वगैरह का यूज़ करते हैं। कह रहे हैं नवीन मानक निर्धारण के लिए, यानी कि जो नया एक स्टैंडर्ड है उसको लेने के लिए हम करते हैं। तो देखिए ऑप्शन में गलत है बी ऑप्शन ज़्यादातर, लेकिन तीन ऑप्शन में सही ज़्यादा कौन है ये चूज़ करना है आपको। तो देखिए जो आपके बुक्स होते हैं ना, वो एक ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए ही आते हैं। हम जो लर्निंग कर रहे होते हैं उस वो उस उद्देश्य की प्राप्ति करवाने हेतु हम बुक्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यही है, सीखने के उद्देश्य की प्राप्ति में ये लाभकारी होते हैं या फिर एक इक्विपमेंट के तरीके से ये यूज़ किए जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर 98 कहता है कि धीमे सीखने वालों के लिए उपयुक्त है। देखिए आयोग की तरफ से आप जब आंसर देखोगे तो वहाँ पे ये शायद सीरीज बी का क्वेश्चन है, तो सीरीज बी में इस क्वेश्चन का 98 नंबर का आंसर बी दिया गया है। ठीक है, आप ही बताइए कि जो बच्चा धीमा सीख रहा है, पहली बात तो जो रोट लर्निंग है वो कहीं से हमारी नई शिक्षा नीति इसको प्रमोट नहीं करती है, तो ये सरासर आंसर इस पे ऑब्जेक्शन आप किया जा सकता है। और ये जो रट के सीखना है ये बिल्कुल ही रॉन्ग आंसर दिया गया है। ठीक है, तो रट कर सीखना जो है वो गलत आंसर है, क्योंकि यहाँ पे धीमा सीखने वालों को हम कभी नहीं कहेंगे कि आप रोट कीजिए, आप रटिए। उनके लिए सबसे बेहतर है कि किसी भी प्रक्रिया को हम कहेंगे रिपीट कीजिए, किसी भी एक्शन को। देखिए कोई भी काम जब हमें खुद नहीं आता है तो हम उसको एक बार करते हैं, दो बार करते हैं, तीन बार करते हैं, यानी कि उस एक्शन को हम क्या करते हैं, रिपीट करते हैं। तो रिपीट करने से क्या होता है कि वो चीज़ें हमें फिर तेज़ी से करने आ जाती है। हम एक बार साइकिल से गिरते हैं, हम दो बार गिरते हैं, जब हम उस चीज़ को बार बार कर लेते हैं तो हम फिर नहीं गिरते हैं साइकिल से। वही चीज़ है, सी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 99, शिक्षा तब सार्थक होगी जब यह केंद्रित डैश केंद्रित हो। तो ये तो आपको एकदम मैंने कई बार सेशंस में बताया है, जो बच्चे पढ़े होंगे या जो बच्चे कंटिन्यू है इस चैनल पे उनको ये मतलब सही आंसर इसका एकदम मालूम होगा कि जो हमारी एजुकेशन सिस्टम है वो एकदम चाइल्ड सेंटर्ड होनी चाहिए। ठीक है, चाइल्ड या फिर स्टूडेंट सेंटर्ड होनी चाहिए, इसमें एकदम यही आंसर सही होगा। ठीक है, तो सी ऑप्शन सही हो जाता है। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड कहता है सीखना हो सकता है, लर्निंग क्या हो सकता है, फॉर्मल यानी औपचारिक, नॉन फॉर्मल यानी अनौपचारिक, या फिर दोनों। तो देखिए जो लर्निंग होती है ना वो हम एक तो स्कूल में सीखते हैं और एक अपने घर पे भी सीखते हैं, लेकिन स्कूल का माहौल माहौल जो होता है वो एक फॉर्मल माहौल होता है, वहाँ पे आपको टाइमिंगें फिक्स होती हैं, रूटीन्स हैं, टाइम टेबल्स हैं, वो सारी चीज़ें। लेकिन जो हम घर पे सीखते हैं, हम रोज़ हम अपने घर पे सीखते हैं, तो यहाँ पे कोई रूटीन नहीं बना हुआ है, फिर भी हम सीखते हैं। तो हमारे जो घर की लर्निंग है वो अनौपचारिक हो जाती है, क्योंकि यहाँ कोई नियम कानून नहीं है कि आपको ऐसे ही रोज़ करना है, रोज़ ऐसे ही सीखना है। लेकिन वही स्कूल में आप जाएंगे तो एक नियम के तहत आपको चलना पड़ता है। तो औपचारिक शिक्षा स्कूल की शिक्षा मान सकते हैं आप लोग, और अनौपचारिक जो हम अपने आस पड़ोस घर परिवार में सीखते हैं। तो सीखना तो दोनों तरीके से होता है। ठीक है, सीखना क्या होता है, फॉर्मल भी होता है, नॉन फॉर्मल भी होता है। क्वेश्चन नंबर 101 कहता है अनौपचारिक शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या है। ठीक है, यानी कि नॉन फॉर्मल जो एजुकेशन है उसका सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या है। तो देखिए यहाँ पे आंसर दिया गया है मीडिया, पर इस पे भी डाउट है। ठीक है, क्या दिया गया है, 101 का आंसर मीडिया लगाया गया है, जबकि ऐसा नहीं है। जो हमारी जो भी एजुकेशन है, जो भी, चाहे वो औपचारिक है चाहे नॉन आ, मतलब अनौपचारिक है, फॉर्मल है या नॉन फॉर्मल है। सबसे जो इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है वो हमारा स्टूडेंट होता है, ठीक है, क्योंकि उसी को सीखना है, चाहे वो घर में सीख रहा है, चाहे वो कहाँ पे सीख रहा है, स्कूल में सीख रहा है। तो शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण तत्व जो होता है वो विद्यार्थी होता है, वो बच्चा होता है, वो शिक्षार्थी होता है। तो इस पे भी डाउट है, आयोग के द्वारा मीडिया इसका आंसर लगाया गया है, ठीक है। मीडिया एक साधन हो सकता है अनौपचारिक शिक्षा का, एक महत्वपूर्ण फैक्टर, बहुत ही ऐसा थोड़ा सा ये गलत लग रहा है कहना। क्वेश्चन नंबर 102, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। तो ये सबको पता है कि अरस्तु द्वारा ये बात बोली गई थी कि मनुष्य एक जो आ, सोशल क्रीचर है, है ना, उसको समाज चाहिए रहने के लिए। तो क्या हो जाएगा, अरस्तु के द्वारा ये बात कही गई है, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं नीचे के क्वेश्चन। 103 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए कहता है ज्ञान प्राप्त करने और लागू करने की क्षमता को क्या माना जाता है। तो देखिए अगर आपने कोई भी नॉलेज प्राप्त किया और उसको लागू किया, ठीक है, उसको क्या किया, अप्लाई भी किया, तो हम उसको क्या बोलते हैं, तो उसको हम एक तरीके से व्यक्तित्व भी बोलते हैं कि जो हमने नॉलेज अचीव किया और उसको उसकी क्षमता से लागू भी कर लिया, तो वो हमारी पर्सनालिटी डेवलपमेंट का एक हिस्सा होता है। हालांकि कौशल भी है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा सही उत्तर व्यक्तित्व हो जाता है, ठीक है। तो 103 नंबर आंसर ज़्यादा सही है। क्वेश्चन नंबर 4, देखिए ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसको आप ऐसे ही मतलब पूछा जाता है कि योग के अनुसार डैश मन का एक रूप है, यानी मन का एक और रूप क्या है। तो देखिए बीएड जब आप पढ़ोगे, बीएड के कोर्सेज में जाओगे तो आपको ये पढ़ना है, ठीक है, योग के बारे में। तो वहाँ पे योग को ना आ, मतलब एक धार्मिक तरीके से नहीं दिखाया गया, ये हमारे मन के कनेक्शन को दिखाता है। तो योग में जो साधना होती है ना, साधना को ही हम मन मानते हैं, मतलब जो हम साधना करते हैं वही हमारा मन होता है। तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 105 क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य घटक हमारे शिक्षा को ऊर्जा प्रदान करते हैं? शिक्षा को, सॉरी, शरीर को। देखिए मैं टीएलई करा रही हूँ और इन्होंने टीएलई के क्वेश्चन में साइंस का क्वेश्चन पूछा है। मैं शरीर को शिक्षा पढ़ ली, लेकिन ये लोग शरीर लिखे हुए हैं, कोई बात नहीं, ठीक है। साइंस का ये क्वेश्चन है और आपको पता है कि जो एनर्जी होती है वो हमें किससे मिलती है, वो हमें कार्बोहाइड्रेट से मिलती है, ठीक है। तो जो इंस्टेंट एनर्जी है या फिर एनर्जी है, हालांकि प्रोटीन्स विटामिन्स भी होते हैं, लेकिन ये हमारी ज़रूरतों को भी पूरा करते हैं। एनर्जी के लिए कार्बोहाइड्रेट का प्रयोग हम लोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर 106, 106 नंबर क्वेश्चन कहता है कि औपचारिक शिक्षा ने डैश को अच्छी तरह परिभाषित किया हुआ है। तो देखिए औपचारिक शिक्षा में ना क्या होता है, फॉर्मल जो एजुकेशन है, मैंने बार बार बोला फॉर्मल एजुकेशन एक तरीके से मान लीजिए जो स्कूल में दिया जाता है, क्या दिया जाता है, जो स्कूल में दिया जाता है। तो आपके स्कूल में जो भी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, आपने देखा होगा कि ये एक सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ाई जाती है। फिर वो सिस्टम कहाँ से आता है, तो वो सिस्टम आता है आपके करिकुलम से, ठीक है। परिभाषित पहले से रहता है करिकुलम कि आपको कब, टीचर्स के लिए भी, स्टूडेंट्स के लिए भी, सबके लिए जो उस क्रिया में इन्वॉल्व है, एक करिकुलम रहता है कि आपको इसी के थ्रू, इसी के रास्ते पे चलना है। अगर वही नहीं रहेगा तो फिर कोई कैसे भी पढ़ेगा, तो फिर तो वो अनौपचारिक हो जाएगा। इसीलिए सबसे ज़रूरी चीज़ है कि पाठ्यक्रम डिफाइन रहता है। क्वेश्चन नंबर 107, स्कूल से अनुपस्थिति और पलायन का कारण क्या है? पाठ्यक्रम से रुचि की कमी, शिक्षण की खराब विधि, अप्रभावी शिक्षक या फिर उपरोक्त सभी। तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है, इससे इजी क्वेश्चन नहीं आता टीएलई में कि ये क्या है कि अनुपस्थित बच्चे कब होंगे, जब उनका रुचि नहीं रहेगा तब होंगे, जब टीचिंग टेक्निक्स भी खराब रहेगी, यानी बच्चों को वैसे पढ़ाया नहीं जाएगा ताकि वो इन्वॉल्व रह सके, तो ये भी सही है। और जो शिक्षक है वो ही कार्य नहीं कर रहे, वो अपना प्रभाव नहीं दिखा रहे, इसलिए डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही है। और उम्मीद है इस क्वेश्चन का आंसर सभी बच्चों ने एकदम ठीक लगाया होगा। क्वेश्चन नंबर 108, चरित्र का विकास क्या होता है? तो देखिए क्या नहीं पूछ रहा है, मतलब कैसे होता है पूछ रहा है। तो चरित्र का विकास इच्छा शक्ति से होता है, आचरण और व्यवहार से होता है, नैतिकता और सदाचार से होता है, या फिर सभी से होता है। तो आपको मालूम है कि हमारे चरित्र का विकास हमारी इच्छा शक्ति पर भी डिपेंड है, हमारे व्यवहार और आचरण पर भी डिपेंड है, और हमारे इथिक्स पर भी डिपेंड है। तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 109 की तरफ और ये देखते हैं क्या कहता है, एक शिक्षक को नए पाठ की शुरुआत कैसे करनी चाहिए। यानी कि जब भी आपको नया चीज़ पढ़ाना होगा तो आप क्लासरूम में सबसे पहले क्या कीजिएगा। तो देखिए कोई भी नया पाठ जब आपको आ, मतलब पढ़ाना होता है उसके पहले उसके बारे में चीज़ें बतानी होती है, ठीक है। और वो बताएंगे अगर आप ज़्यादा चीज़ें बोल करके स्टोरी के माध्यम से पहले उस चीज़ से अवगत बच्चों को कराएंगे या उनके पूर्व ज्ञान को टच करेंगे। तो सबसे अच्छा है कि कथा वाचन के माध्यम से, स्टोरी टेलिंग के माध्यम से, ठीक है, थ्रू स्टोरी टेलिंग। यानी कि अभी आपको मान लीजिए कोई भी एक चैप्टर पढ़ाना है, मान लीजिए सोलर सिस्टम पढ़ाना है, तो पहले आप हमारे पूरे सोलर सिस्टम की एक कहानी इंटरेस्टिंग सुनाएंगे कि ये ये सूर्य है, यहाँ पे ये चीज़ें हैं, परिक्रमा करते हैं, मतलब एक स्टोरी टेलिंग के माध्यम से बच्चों को उस माहौल में ले जाएंगे कि वो उस चीज़ को पहले अडॉप्ट कर ले माइंड में कि हमें पढ़ना क्या है।
क्वेश्चन नंबर 110 क्या कहता है? योग सकारात्मक स्वास्थ्य में कैसे मदद करता है? यह भावनाओं के नियमन में मदद करता है। योग का अभ्यास चिंता और असुरक्षा को कम करता है। तो ये बिल्कुल ही ठीक है दोनों, कि ये हमारे भावनाओं को एकदम मतलब रेगुलेट करता है, ठीक है, रेगुलेशन ऑफ इमोशन, यानी कि हमारी भावनाएं कब कैसी होनी चाहिए, है ना, खुशी में कितनी खुशी, दुख में हमें कैसा बिहेव, तो वो सारी चीज़ें रेगुलेशन करता है और साथ ही साथ हमारे चिंता और असुरक्षा को भी कम कर देता है। तो एक और दो इसमें दोनों सही है। ये भी इजी प्रश्न था, योग से हम सभी लोग वाकिफ हैं। क्वेश्चन नंबर 111, प्रौद्योगिकी के विकास के साथ ही भविष्य में शिक्षक की भूमिका क्या होगी? अब देखिए ये पूछ दिया है भविष्य में, और ये सेम टू सेम क्वेश्चन मैं पढ़ा चुकी हूँ कि जो हमारी नई शिक्षा नीति कहती है कि हमारा जो टीचर है वो एक गाइडेंस गाइडर के रूप में रहेगा और एक फैसिलिटेटर के रूप में, यानी कि मार्गदर्शक के रूप में रहेगा, ठीक है, सुलभकर्ता के रूप में रहेगा। तो हमारा जो प्रौद्योगिकी का विकास होता है, हालांकि जिन्होंने भी ये पेपर भेजा है उनका बिल्कुल ही सही आंसर सी लगाया है उन्होंने, भले इधर कट किया है पर यहाँ पे सी सही लगाया है, क्योंकि जो हमारे टीचर्स की भूमिका होती है जानकारी प्रदान करने की होती है, लेकिन फिर भी मतलब सभी चीज़ें होती हैं, लेकिन सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो गाइडेंस की होती है। क्वेश्चन नंबर 112, सीखना एक सतत प्रक्रिया। ये मतलब क्वेश्चन शुरू जब लर्निंग पढ़ाया जाता है, लर्निंग चैप्टर को, तभी ये बताया जाता है कि जो सीखने की प्रक्रिया है ना वो हमारे जन्म से पहले शुरू हो जाती है और हमारे मृत्यु तक चलती है, ठीक है। तो यहाँ तो मृत्यु तक ठीक है, पर इधर किशोरावस्था, भाई तो बाल्यावस्था कहाँ गया, है ना, शैशवावस्था कहाँ गया, उसके बाद तो गर्भावस्था आता है, गर्भावस्था में बच्चों का भी लर्निंग होता है। यहाँ पे कह रहा है बुढ़ापा तक, तो ऐसा नहीं है, जब तक इंसान मरता नहीं है तब तक सीखता है। यहाँ प्रौढ़ावस्था तक ये भी नहीं होगा। देखिए कब्र का मतलब भी मरना ही होता है, तो एक होता है वोम टू टोम, ठीक है, यानी कि गर्भ से कब्र तक। यहाँ पालने से लिख दिया है, पालने यानी जो पालने की एक शैशवावस्था की होती है, जब बच्चे जन्म लेते हैं तो जन्म से कब्र तक ये लिख रहा है। हालांकि जन्म से पूर्व भी कहीं कहीं लिखता है, जन्म से पूर्व को वो लिखता है गर्भ, है ना, क्या लिखता है, गर्भ, तो ये भी सही है, गर्भ से कब्र तक की जो अवस्था होती है तब तक हम लोग सीखते हैं। एक कंटिन्यूअस लर्निंग है सीखना, जरूरी नहीं कि हम लोग पढ़ेंगे तभी सीखेंगे, हम अपने आसपास जो भी चीज़ें, चलना सीख रहे हैं, खाना सीख रहे हैं, हंसना सीख रहे हैं, ये सब लर्निंग का हिस्सा है।
क्वेश्चन नंबर 113, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का अति महत्वपूर्ण घटक क्या होता है? तो देखिए, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का अति महत्वपूर्ण घटक जो होता है वो क्या होता है? आप लोग को मतलब इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट हुआ होगा कि किसको लगाएं, लग रहा होगा कि सही है, सारा सही है, लेकिन देखिए इस प्रोसेस में भी शिक्षार्थी आपका नंबर वन पे है। हालांकि इसमें पाठ्यक्रम होना चाहिए सही आंसर, ठीक है, लेकिन शिक्षार्थी के लिए फिर शिक्षक भी तो आने चाहिए, है ना, लेकिन पाठ्यक्रम इन दोनों को जोड़ता है, लेकिन आयोग के द्वारा सी आंसर दिया गया, लेकिन ज़्यादा सटीक पाठ्यक्रम है, ठीक है, क्योंकि शिक्षण यानी टीचर कराएगा, अधिगम शिक्षार्थी करेगा, लेकिन इन दोनों को जो जोड़ता है, है ना, वो होता है आपका पाठ्यक्रम। तो इसका भी मेरे ख्याल से सही आंसर बी होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे आयोग के द्वारा सी लगाया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 114 कहता है निम्नलिखित में से किस पहलू पर सभी शिक्षण सिद्धांतों में सबसे अधिक बल दिया गया है? तो देखिए, शिक्षण सिद्धांतों में सबसे अधिक बल जो है इंटरेक्शन को दिया गया है। अंतःक्रिया का मतलब होता है कि बच्चे टीचर से पूछे, बच्चे अपनी बात कहें, बच्चे डिस्कशन करें, आपस में बातचीत करें, लेकिन बातचीत वो क्या हो, इंटरेक्शन ऐसी हो जो मतलब अर्थपूर्ण हो। तो अंतःक्रिया का मतलब होता है कि बच्चे टीचर से डरे नहीं, बच्चों, बच्चे टीचर से एक्सप्लेनेशन में मदद करें या फिर पूछें या फिर सवाल जवाब करें। तो ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है, ठीक है, सभी सिद्धांतों में इसको बल दिया गया है। 115 नंबर क्वेश्चन कहता है शिक्षण आपकी दृष्टि में क्या है? शिक्षण एक प्रक्रिया है, एक कला है, एक दक्षता है, या बी और सी दोनों। अब देखिए यहाँ पे क्या कह दिया है कि आपको फंसाया गया है। शिक्षण तो एक प्रोसेस होती है, बहुत बच्चे ए लगा के टिक करके चले आएंगे, लेकिन यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, आर्ट और एफिशिएंसी भी दिया गया है, जबकि शिक्षण तो प्रोसेस तो है, कला भी है, दक्षता भी है, तो हमें ज़्यादा सटीक आंसर डी लग रहा है। हालांकि टीचिंग एक प्रोसेस भी है, लेकिन डी ऑप्शन में हमने दो ऑप्शंस को सम्मिलित कर लिया, तो हमने डी को ही प्रेफर किया, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 116, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, आपको ट्रू जो सेंटेंस है उसको देखना है। तो कहता है मार्गदर्शन का अर्थ छात्रों को निर्देश देना है। देखिए मार्गदर्शन में थोड़ा बहुत इंस्ट्रक्शन होता है, लेकिन आगे के भी हम चीज़ों को देखते हैं। मार्गदर्शन व्यक्तिगत रूप से और समूह में भी दिया जा सकता है। बिल्कुल सही है कि हम गाइड किसी को पर्सनली भी वो कर सकते हैं और ग्रुप को भी गाइड कर सकते हैं।
काउंसलिंग सामूहिक रूप से ही ही दी जा सकती है। देखिए कह रहे काउंसलिंग, काउंसलिंग की प्रक्रिया क्या होती है कि कोई चीज़ में जब आप फंसे हुए हो और आपको उसमें से निकलना है, उस चीज़ में आपको चुनने में परेशानी हो रही है, तो जो चीज़ें आपको मदद करवाती हैं कि आप ये लीजिए, आप ये मत कीजिए, वो उसी प्रक्रिया का नाम है काउंसलिंग। तो काउंसलिंग जो है वो सामूहिक रूप से नहीं दी जा सकती है, सामूहिक तो दी ही जा सकती है, सिर्फ सामूहिक नहीं दी जा सकती है। ये कह रहा है सामूहिक रूप से ही दी जा सकती है, ये बात गलत है, पर्सनली भी काउंसलिंग किया जाता है, ठीक है। अब देखिए कमज़ोर छात्रों को मार्गदर्शन दिया जाता है, ऐसा नहीं है, सभी छात्रों को मार्गदर्शन दिया जाता है, तो सबसे सटीक आंसर बी है, ठीक है, कि आप मार्गदर्शन किसी को पर्सनली भी दे सकते हैं, समूह में भी दे सकते हैं। और ऊपर दे दिया है निर्देश देना, तो थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन का एरिया गाइडेंस से थोड़ा सा हार्ड पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 117, अनुशासनात्मक एकीकरण में शिक्षक की भूमिका उसके लिए होती है। तो अनुशासन, जब आप किसी को अनुशासनात्मक रूप से यूनाइट करना चाहते हैं तो फिर शिक्षक की भूमिका कैसी रहेगी, विशेषज्ञ की भूमिका या सह शिक्षार्थी की या सामान्य या सूत्रधार। तो आपको मालूम है, इंग्लिश वाले इंग्लिश में भी देख सकते हैं इसको, स्पेशलिस्ट, को लर्नर, जनरलिस्ट या फिर फैसिलिटेटर। तो देखिए यहाँ पे फैसिलिटेटर जो होता ना, ये शिक्षक की भूमिका पूछता तो करते, लेकिन ये कहता है कि अनुशासन एकीकरण में, तो फिर अनुशासन को बनाने के लिए हमें को लर्नर होना पड़ेगा, यानी शिक्षार्थियों के साथ साथ वैसा ही बिहेव करना पड़ेगा। अगर आप वैसा उनका बिहेव चाहते हैं तो एक तरीके से उनको सिखाना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो उनके जब आप बैचमेट बन जाओगे तो खुद ही वो क्या करेंगे, शेयर करेंगे चीज़ों को, फिर उदंडता कम होगी, अनुशासन बढ़ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 118, रचनात्मकता के प्राथमिक पहचान की विशेषता क्या होती है? तो देखिए क्रिएटिविटी जो होती है, क्रिएटिव जो लोग होते हैं ना, वो वो उनका माइंड ऐसा है, पर वो सोचते इस तरफ है, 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 ऐसे ऐसे सोचते हैं। यानी कि उनका दिमाग जो चलता है ना, वो भले दिमाग एक है पर चलता वो चारों तरफ है, है ना। उनके एक स्थिराव नहीं होते सोचने पे, वो एक ही चीज़ को दस तरीके से सोचते हैं। तो रचनात्मक जो बच्चे होते हैं, क्रिएटिव जो चाइल्ड होते हैं, सबसे प्रमुख लक्षण है डाइवर्जेंट थिंकिंग, अपसारी। आपने ये उत्तल अवतल लेंस में पढ़ा होगा, जहाँ पे अभिसारी और अपसारी होता है। तो अभिसारी चीज़ों को इकट्ठा कर देता है, यानी एक पॉइंट पे ला देगा, यानी कि आपको, आप सोच रहे थे बहुत जगह पर आपको सोचने पे मजबूर करेगा कि आप एक ही जगह सोचिए। तो ये तो चीज़ है, क्या होगा, बांधना हो गया। और अपसारी का मतलब होता है कि आपके पास एक पॉइंट है, आप उसको सौ तरीके से सोच रहे हो, तो ये तो ज़्यादा क्रिएटिविटी देगा ना कि आप कितने तरीके से सोच रहे हो। तो ए ऑप्शन एकदम सही है। हालांकि जो रचनात्मकता की पहचान सक्रियता भी होती है, ठीक है, दोनों होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा सही हो जाएगा डाइवर्जेंट थिंकिंग। क्वेश्चन नंबर 119 क्या कहता है, लोकतांत्रिक वृत्ति का द्योतक है, ठीक है। द्योतक का हिंदी क्या, इंग्लिश क्या होता है, तो देखिए क्या होता है, यहाँ पे इंग्लिश वाला भी पढ़ लेंगे। इंडिकेशन ऑफ डेमोक्रेटिक एटीट्यूड, यानी दिखाता जो है लोकतांत्रिक चीज़ों को कौन दिखाएगा, सहयोग दिखाएगा, समान अधिकार, भागीदारी या सभी। तो देखिए जो भी लोग डेमोक्रेटिक होते हैं वो सहयोग भी करते हैं, वो इक्वलिटी में विश्वास रखते हैं और वो क्या करते हैं, भागीदारी में भी विश्वास रखते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सही है। लास्ट क्वेश्चन पे हम लोग पहुंच चुके हैं। सिक्स, निम्नलिखित में कौन सा शिक्षण एक अभिनव स्रोत है, ठीक है। अभिनव स्रोत कहने का मतलब क्या हुआ, यानी कि जो एकदम नया है, क्या है, नया है, दूरबीन, इंटरनेट, फेसबुक या फिर ब्लैक बोर्ड। तो ब्लैक बोर्ड तो पुराना है, आप लोगों को पता है, ठीक है, और दूरबीन भी बहुत हद तक पुराना है, है ना। ये कह रहे हैं एकदम इनोवेटिव, इनोवेटिव, अभिनव का मतलब सिर्फ नया नहीं होता, यूनिक चीज़ें होती हैं, यानी कि उसके जैसा पहले कुछ ऐसा नहीं था। तो इनोवेटिव स्रोत जो होता है वो क्या होगा, इंटरनेट होगा या फेसबुक होगा। तो सबसे ज़्यादा है इंटरनेट को, है ना। हम सिर्फ फेसबुक के जरिए तो नहीं सीख सकते, इंटरनेट पे तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे हम सीख सकते हैं। तो ये अच्छा हमारा एकदम इनोवेटिव तरीका हुआ इंटरनेट। अब देखिए जो लोग भी B.Ed एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं या फिर इंटीग्रेटेड जो इस बार दिए हैं वो अपने इस एक्सप्लेनेशन को ज़रूर देख लेंगे, उनको मदद करेगा समझने में चीज़ों को। और जो 2024 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो 2 वर्षीय B.Ed हो चाहे वो 4 वर्षीय B.Ed हो, दोनों के लिए ये सेशन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचाइए, हमारे साथ जुड़िए और जो लोग भी चैनल पे नए होंगे ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप कोर्स को हमारे Become Teacher एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ले सकते हैं। वहाँ पे पिछले जो कोर्सेज थी उनका रिव्यू बहुत ही अच्छा रहा, बहुत बच्चों को, मैक्सिमम बच्चों को कोर्सेज मिल चुके हैं, ठीक है। तो Become Teacher एप्लीकेशन को डाउनलोड ज़रूर कीजिए और पढ़ाई को अभी से स्टार्ट कर दीजिए। मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you all of you.